दोस्तों कैसे हो आप सब तो दोस्तों मैंने जैसे आपसे पहले भी प्रामिस किया है कि मैं जितनी भी वीडियो लाऊँगा इस चैनल पे जितनी भी वीडियो लाऊँगा छोटी से छोटी जोब अपडेट बताऊँगा बड़ी से बड़ी जोब अपडेट बताऊँगा बस आप जो है चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजे जिन्होंने अभी तक टेलिग्राम चैनल को फॉलो नहीं किया है वो टेलिग्राम चैनल को फॉलो कर ले क्योंकि मैं कोई भी जॉब लाने से पहले सबसे पहले उस job का अपडेट अपने टेलीग्राम चैनल पे post कर दे तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो दोस्तों वीडियो को like जरूर कर ले और अपने दोस्तों तक share जरूर कर ले सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दू ये जो vacancy है ये ONGC मैं यही बोलूँगा कि अगर आप eligible नहीं है तो आप video को skip करके जा सकते हैं बट आप channel को like जरूर करते जाएं अपने दोस्तों तक भी बताएं ऐसा कोई channel करके हैं इसलिए एक मैं छोड़ बहुत छोटा सा update इसी के बारे में देने वाला था दोस्तों ongc oil and natural gas corporation limited बहुत firm है एक मिनी दतना company है और दोस्तों जो है central subsidized है इंडिया में जो आज के time में जोग पाना tough नहीं है बट मैं आपको पहले भी बोला आपकी skills आपको match कहने चाहिए दोस्तों opportunity आपके लिए खुद आएंगी भाग के opportunity आपके आगे खुद दरवजा घटकर आएंगे बस आपक करते रहना है यह जो वैकिंसी किस किस ब्रांच के लिए निकल के आईए असिस्टेंट इंजिनियर असिस्टेंट एक्जेक्यूटीव एक पोस्ट है इसके अलावा भी इन्होंने कुछ पोस्ट दी है बट मैं जो बात करूंगा वो इसलिए बहुत छोटा सा अपडेट ला वेकेंसी निकल के नहीं आई है बट आपके नॉलिज में रहे आपके दिमाग से skip ना हो जाए कि ऐसी कोई वेकेंसी भी आई है इसलिए मैं इसका information आपके सामने ला रहो बैचले डिग्री इन इंजिनिरिंग फाइर एंड सेफटी में कर सकते हैं graduate डिग्री और सीए यह आप इसमें मिनीमम टू अगर अगर फाइनेंस में कर सकते हैं इसमें जो आपकी सेल जॉब रहेगे वह पॉम्मरेंट रहेगे दोस्तों इसमें जो है 50-40% से ज़्यादा के disability वाले PWBD में select हो सकते हैं बट आपको फार्म सम्मिट करना होगा आपके पास एक और दोस्तों सर्वीस बॉंड इसमें कितने का होने वाला है सर्वीस बॉंड आपको यह कुछ थ्री यर्सका अपका सर्वीस बॉंड होगा और आपको जर्नल वालों के लिए 60% मांगा है और secretary के लिए इन्होंने pass marks मांगे है ऐसा ही shipping वाले के लिए भी 60% मांगा है तो दोस्तों 60% का कही criteria है अगर आपके 59.99 है तो आगे 60% में convert criteria नहीं माना जाएगा 60% properly चाहिए तभी आप यहाँ एलेजिवले दोस्तों unreserved के लिए 60% है और जो schedule cost है और जो person with bank disability उनके लिए 50% है exam pattern रहेगा इसका return test रहने वाला है 180 मिनट का 180 मिनट का जो return test रहेगा उसमें उसके base पे आपका यहाँ joining होगी application fees क्या दिये हुए है उन्होंने 100 रुपे दिये हुए जर्णल के लिए और SCST के लिए free of cost है अपका इसका link भी यह दिया हुआ है यहाँ से आप जाके डारेक्ट लिसको apply कर सकते हैं तो दोस्तों apply करने में ज्यादा time नहीं आएगा कोई भी प्लम आती है आप description में बताएं आपको next vacancy की job से related चाहिए नेक्स्ट की field से related चाहिए आप जल्दी से comment करके बताएं मैं जल्दी से जल्दी उसकी वीडियो लाऊं दूसरी वीडियो भी बहुत अच्छी रहने वाली है इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा